भिंडी की सब्ज़ी तो आपने कई बार खाई होगी, पर एक बार आप इस तरीके से बना के देखें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। Hello friends, welcome to Beena's kitchen. आज हम बनाने वाले बहुत ही अलग तरीके की भिंडी की सब्ज़ी, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। इसे बनाने के लिए हमने भिंडी में दो पिंच हल्दी पाउडर डाल लिया है, दो पिंच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच नींबू का जूस डाल दिया है। इसे अब हम इस तरह से टॉस करेंगे, जिससे मसाले जो है बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो जाते हैं। अब हमने यहाँ पे एक कढ़ाई में ऑयल गरम किया है और यहाँ पे हमने भिंडी को डाल दिया है। फ्रेंड्स, इसे हम बीच-बीच में चलाते हुए भिंडी को अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। फ्रेंड्स, हमने भिंडी में नींबू का जूस इसलिए डाला था ताकि ये चिपचिपी सा ना बने। यहाँ हमने एक पैन में लिया है एक छोटा चम्मच जीरा, एक बड़ा चम्मच धनिया, एक बड़ा चम्मच मूंगफली, एक छोटा चम्मच सौंफ डाल लिया है। अब इन सबको हम अच्छी तरह से भून लेते हैं। फ्रेंड्स, इसे हमें लो फ्लेम में भूनना है और इसे हम लगातार चलाते जाएंगे। हमें ध्यान रखना है कि जो मसाले हैं वो जले नहीं। तो थोड़ी देर में मसालों से अच्छी खुशबू आने लगी है, हमारे मसाले जो है वो भून चुके हैं। तो इसे हमने ठंडा करके चटनी जार में इसमें डाल दिया है। तो मसालों को डालने के बाद हम इसमें सात से आठ लहसुन की कलियां डाल लेते हैं, अदरक डाल लेंगे और अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा पानी और अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, बीच-बीच में जब भी पानी की ज़रूरत पड़ा तो हमने थोड़ा-थोड़ा पानी डाला और इसका स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स, हमारी जो भिंडी है वो बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। क्योंकि हमारे यहाँ भिंडी फ्राई हो चुकी है, अच्छी तरह से पक चुकी है, तो ग्रेवी में हमें इसे थोड़ा कम ही पकाना पड़ेगा। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। कढ़ाई में हमने थोड़ा ऑयल डाल दिया है, एक चम्मच जीरा डाल लेते हैं, एक तेज पत्ता डालेंगे। अब हम इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल लेते हैं। प्याज को हमने फ्राई कर लिया है और अब हमने जो मसाला बना के रखा था तो उस मसाले को अब हम इसमें डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, इस मसाले के कारण इस ग्रेवी का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है, ये सब्ज़ी काफ़ी अच्छी बनती है। एक चम्मच हमने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर डाल लेते हैं। अब हम इन मसालों को एक मिनट के लिए इस तरह से पका लेते हैं। तो ये हमारे मसाले पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइज का कटा हुआ टमाटर। साथ ही साथ हमने इसमें नमक डाल लिया है ताकि जो टमाटर है अच्छी तरह से वो गल जाए। तो चलिए अब हम इसे मिला लेते हैं और टमाटर को पकने देते हैं। फ्रेंड्स, टमाटर को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में हमारे जो टमाटर है वो अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो ये देख सकते हैं हमारे टमाटर अच्छी तरह से गल चुका है। आप चाहें तो इस तरह से इसे मैश कर ले ताकि जो टमाटर बिल्कुल अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए।
तो ये हमारे मसाले तो पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल लेते हैं पानी। तो फ्रेंड्स, पानी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक ग्लास से थोड़ा सा कम पानी डाल दिया है। तो चलिए अभी हम इसे मिला लेंगे और ग्रेवी में हम इसमें बॉईल आने देते हैं। तो फ्लेम को यहाँ पे हाई पे कर दे ताकि जो ग्रेवी है वो जल्दी से बॉईल हो जाए। तो हमारी ग्रेवी अच्छी तरह से बॉईल होने लगी है। फ्राई किया हुआ हमने भिंडी इसमें डाल दिया है। इन सबको हम मिला लेते हैं। फ्लेम को कर देते हैं मीडियम पे और इसे हम पकने देते हैं। फ्रेंड्स, इस सब्जी को हम ढक करके पकने के लिए छोड़ देते हैं ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। तो करीब तीन से चार मिनट के लिए हमने इस सब्ज़ी को अच्छी तरह से पका लिया है और ये देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी अच्छी तरह से पक चुकी है। अब हम इस भिंडी को चेक कर लेते हैं। तो एक भिंडी इस तरह से निकाल लेते हैं और इसे हम दबा के देख लेते हैं। ये देख सकते हैं आप, भिंडी अच्छी तरह से यहाँ पे पक चुकी है। तो इस सब्ज़ी को आप चावल के साथ, रोटी या पराठे के साथ खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी सी भिंडी की सब्ज़ी हमारी तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन ज़रूर दबाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.